Hello everyone, myself Pradeep Singh, your maths teacher. आज फंक्शन में आ, हम लोग पढ़ेंगे कि आ, जो आ, कल तो हम लोग one one many one onto और इन टू फंक्शन पढ़े थे, बाइजेक्टिव फंक्शन पढ़े थे। अब आज जो है हम लोग पढ़ने जा रहे हैं ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, उसके बाद ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के बाद composition of function, composition of function के बाद इन्वर्टेबल फंक्शन। तो आते हैं, बात करते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन की। Trigonometric function, trigonometric function, trigonometric function क्या, जैसे मैंने कह दिया, पहला होगा f x equals to sine of x, ठीक है, साइन ऑफ एक्स, इसका domain क्या होता है, साइन ऑफ एक्स का domain जो हुआ वो R, range of the function कितना हो जाएगा तो माइनस वन टू वन, ये इसका range निकल के आ गया साइन एक्स का, ठीक है। ग्राफ ड्रॉ करते हैं, ग्राफ ड्रॉ करते हैं इसका, साइन एक्स का ग्राफ क्या होगा, ठीक ऐसे ड्रॉ कर लेते हैं और यहाँ से ऐसे ड्रॉ कर लेते हैं। यहाँ पे क्या होगा, पाई बाई टू, राइट, यहाँ पे कितना होगा ज़ीरो, यहाँ पे कितना होगा पाई, यहाँ पे कितना होगा थ्री पाई बाई टू, यहाँ पे कितना होगा तो टू पाई, यहाँ पे आएंगे तो ये कितना हो जाएगा माइनस पाई बाई टू, यहाँ पे आएंगे तो ये हो जाएगा माइनस पाई, यहाँ पे आएंगे तो minus three pi by two और यहाँ पे आएंगे तो माइनस टू पाई। ये साइन एक्स का ग्राफ है, ठीक है। अब एक चीज़ इसमें और भी जानते हैं, साइन एक्स कहाँ जीरो होगा, साइन एक्स कहाँ वन होगा, साइन एक्स कहाँ जीरो होगा और साइन एक्स की वैल्यू कहाँ वन होगी। जैसे मान लो हमने लिख दिया पहला sine of x equals to zero, ठीक है, तो ये x की कौन कौन सी वैल्यू है जिस पे ये जीरो हो जाएगा, तो ऐसे लिखेंगे sine of x equals to sine of n pi, जो पाई के मल्टीपल में होगा, ठीक है। N is the element of integer, n is the element of integer, इन सब पे मतलब x equal to n pi जो होगा इस पे पूरा साइन की वैल्यू आपकी जीरो आ जाएगी। और यहाँ पे लिखेंगे क्या, n is the element of I, okay. अब देखो <clears throat> दूसरा चीज, अगर साइन x, अगर साइन x equals to one हो जाए, sine x equals to one हो जाए। अब देखेंगे कहाँ कहाँ पे इसकी वैल्यू वन होगी, तो sine of x, sine of x equals to sine of, अच्छा कब कब वन हो जाएगी, तो अब देखो ये जो पाई बाई टू है ना, पाई बाई टू पे वन होता है। अब इसको ध्यान, इसी में टू पाई ऐड कर दो। टू पाई क्या है, टू पाई इसका पीरियड है, जो वैल्यू यहाँ पे है वही वैल्यू अब उसकी वहाँ पे है। जैसा ग्राफ यहाँ से ऐसे दिख रहा है वैसा ही ग्राफ इसके बाद भी दिख रहा है। इसका मतलब जो वैल्यू इसकी साइन की यहाँ पे आएगी वही साइन की वैल्यू यहाँ पे है, यहाँ भी आएगी, लेकिन यहाँ पे क्या वैसा ग्राफ दिख रहा है जैसा यहाँ पे है? नहीं, यहाँ पे ग्राफ ऊपर चढ़ता हुआ दिख रहा है, यहाँ से ग्राफ नीचे दिख, दिखता हुआ दिख रहा है, लेकिन यहाँ से जो ग्राफ है एक बार पुनः जो है आपको ऊपर जाता हुआ दिखाई देता है। तो इसको बोलते हैं इसका पीरियड है, ठीक है। Sine two pi plus theta equals to sine theta, ठीक है, sine two pi plus theta equals to sine theta. इसका मतलब ये कितना हो गया, फोर, तो हम लिखेंगे four n plus one into pi by two, ठीक है भाई। N is the element of integer, मतलब x equals to four n plus one into pi by two, n is the element of integer ऐसा बोलेंगे। अब आप n की वैल्यू जीरो रख दो, जीरो रख दिया तो पाई बाई टू आ गया, वन रख दिया तो फाइव पाई बाई टू। अब ध्यान से देखना फाइव पाई बाई टू कहाँ पे आएगा, देखो यहीं पे आएगा, फिर इसकी वैल्यू वन आ गई, राइट। n की वैल्यू टू रख दिया तो कितना आ जाएगा, नाइन पाई बाई टू, ठीक है। इस पे इन सब की वैल्यू जो है वो वन आती हुई आपको नजर आएगी, दिखेगी। और अगर माइनस वन लिख दिया, देखो माइनस वन, तो minus three pi by two, minus three pi by two देखो यहाँ पे, यहाँ पे भी क्या दे रहा है, ये वन दे रहा है, मतलब जो वैल्यू वो पाई बाई टू पे है वो चीज़ें आपको minus three pi by two पे भी आपको देखने को मिल रही हैं। अगर n की वैल्यू माइनस टू रख दिए तो माइनस फिर सेवन पाई बाई टू पे फिर साइन की वैल्यू जो है वो आपको साइन एक्स वन की वैल्यू देगा। अब आगे बढ़ते हैं, साइन ऑफ एक्स यहाँ पे लिखेंगे two pi periodic, two pi periodic, ठीक है। Sine of x is odd function, is odd function because sine of minus x equals to minus of sine x. Odd के लिए क्या करते हैं, ऑड कोई भी फंक्शन ऑड हो odd function, ठीक है भाई, odd function if f minus of x equals to minus of f x, ठीक है भाई, जैसा साइन एक्स में मैंने लिखा है, साइन एक्स में लिखा है ना, साइन एक्स में मैंने यहाँ पे लिखा है sine of minus x minus sine x, ऐसा आपको दिख रहा है। तो ये ऑड फंक्शन भी है, ठीक है। एक चीज़ तो ये जान ली। अब आगे थोड़ा सा जानते हैं कि और भी क्या-क्या हो सकता है। साइन एक्स यहाँ पे लिख दिया, sine of x equals to minus one. अब क्या होगा भाई, माइनस वन कब कब आएगा? देखो बहुत सारी ऐसी ज़रूरी चीज़ें हैं जो हम नहीं जानते हैं, उसका रिस्पॉन्स हमारा जब एग्ज़ाम देने जाते हैं तो वहाँ पे गलत हो जाता है। उसका कारण यही है क्योंकि हम सही तरीके से इसको जानते नहीं हैं। Sine of x equal to minus one कहाँ पे होगा? अच्छा, माइनस वन कहाँ पे होता है? माइनस पाई बाई टू पे होता है। माइनस पाई बाई टू पे sine of minus pi by two ये कितना होता है? माइनस वन होता है ना जी। Sine of minus pi by two ये कितना हो जाएगा? माइनस वन। इसी में टू पाई जोड़ दो तो माइनस पाई में इसके पीरियड को आप जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा? थ्री पाई बाई टू पे निगेटिव था ना, फिर ग्राफ बना देते हैं यहाँ पे, फिर ध्यान से देख लीजिएगा, तो वहाँ पे फिर से ये निगेटिव आपको दिखेगा, ठीक है भाई। यहाँ पे पाई बाई टू था, यहाँ पे जीरो था, यहाँ पे पाई था, यहाँ पे देखो थ्री पाई बाई टू और यहाँ पे टू पाई और यहाँ पे माइनस पाई बाई टू, जो value minus pi by two पे है वही वैल्यू आपको थ्री पाई बाई टू पे है, ठीक। अच्छा, इसका मतलब क्या हुआ कि फोर पाई में से हमने पाई निकाल दिया, तो अब करेंगे क्या, तो यहाँ पे लिखेंगे sine of x equals to sine of four n minus one into pi by two, x equals to four n minus one into pi by two, n is the element of integer. N जो है इंटीजर का एलिमेंट है, ऐसा हम जानते हैं। और यहाँ पे साइन एक्स की वैल्यू हमेशा माइनस वन आएगी। आप एन की वैल्यू जीरो रख दो तो ये वाला आएगा minus pi by two, n की वैल्यू वन रख दो तो three pi by two, n की वैल्यू दो रख दो तो चार दूना आठ minus one seven pi by two, ठीक है। और वो किस पे आता था, five pi by two, nine pi by two, thirteen pi by two, ऐसे वो आएगा। कौन सा, sine x equal to one वाला। अब यहाँ पे हम देखेंगे एक चीज़ और भी, कि ये साइन एक्स का जो फंक्शन है उसमें यही सारी चीज़ें आपको जानकारी के लिए चाहिए होता है। दूसरा जो फंक्शन आएगा, छह फंक्शन को हम लोग आज पढ़ लेंगे। दूसरा जो फंक्शन होगा सेकेंड नंबर का, जिसको हम बोलेंगे F x equals to cos of x for all x belongs to real number. ठीक है भाई, जो x belongs to real number मतलब सारा रियल नंबर पे cos x defined है, इसलिए <clears throat> इसका domain जो होगा, domain of the function ये हो गया R, range of the function ये हो गया माइनस वन से वन। कल हम लोगों ने क्वेश्चन किया था, उसमें जो range पूछा था तो वो क्या दिखा था, cos x का range हम लोगों ने यही लिख करके सॉल्व किया था, सॉल्व किया था ना, जिसमें वन बाई एक्स का कॉन्सेप्ट आया था। इसका ग्राफ ड्रॉ करेंगे बेटा, तो इसका ग्राफ जो है वो ऐसे ड्रॉ होता है। यहाँ पे हो गया जीरो, जीरो पे इसकी वैल्यू कितनी वन, यहाँ पे कितना हो गया पाई बाई टू, यहाँ पे कितना होगा तो पाई होगा, यहाँ पे कितना होगा थ्री पाई बाई टू। आगे जाएंगे तो कितना होगा यहाँ पे, ठीक है ना जी, यहाँ पे इधर आएंगे तो कितना हो जाएगा माइनस पाई बाई टू, यहाँ पे आएंगे तो कितना हो जाएगा माइनस पाई, यहाँ पे आएंगे तो कितना हो जाएगा माइनस थ्री पाई बाई, ठीक है। <clears throat> Cos x की वैल्यू जीरो है, आप ध्यान से देखिए कहाँ कहाँ पे जीरो है, odd multiple of pi by two, जैसे यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे जीरो है, ठीक है। तो odd multiple of pi by two cos x equal to zero, जैसा कि इसमें आपको पूरा दिख रहा है। <clears throat> अब वही सारी चीज़ें इसमें भी हम लिखने जा रहे हैं कि cos x zero कब होगा, cos x का पीरियड क्या होगा, cos x even function है या ऑड फंक्शन है, ठीक है, cos x का पीरियड कितना होता है, ठीक है, अगर cos x equal to one है तो x की किस किस वैल्यू पे उसकी वैल्यू वन हो जाएगी, ठीक है। तो आइए उस पर बात करते हैं। <clears throat> यहाँ पे पहली बात, cos of x equals to zero, ठीक है, cos of x equals to zero, तो cos of x भाई किस पे जीरो होता है, तो हम सबको पता है पाई बाई टू पे होता है, ठीक है। तो हम ऐसा लिखेंगे two n plus one into pi by two, ठीक, x equals to कितना लिख दें, two n plus one into pi by two ठीक है भाई, n is the element of integer, ऐसा n is the element of integer. तो n जो है इंटीजर है, तो अब इन सब पे, अब देखो जीरो रख दो n की वैल्यू तो pi by two, pi by two पे कॉस जीरो होता है। n की वैल्यू वन रख दो, वन रख दिया three pi by two, three pi by two पे ये जीरो हो गया। n की वैल्यू माइनस वन रख दो, minus pi by two, minus pi by two पे भी जीरो होता है। N की वैल्यू माइनस टू रख दो तो minus three pi by two आपको जीरो, वहाँ भी आपको जीरो ही दिख रहा है, ठीक है। तो ये तो वैल्यू आ गई इसकी। दूसरा चीज, cos of x, cos of x equals to one, ठीक है भाई, cos of x equal to one. अब वन किस पे दिख रहा है, जीरो पे दिख रहा है, टू पाई पे दिख रहा है, फिर अब थ्री पाई पे नहीं दिखेगा, फोर पाई पे दिखेगा, ऐसा सब पे दिखेगा। तो इसका मतलब cos of x equals to cos of two n pi, तो x equals to कितना हो जाएगा, टू एन पाई, ठीक है, n is the element of integer, ठीक है। आप रख करके देख लो, n की वैल्यू जीरो रख दिया तो टू पाई आ गया, जीरो रख दिया तो कितना आ गया, जीरो हो गया, ठीक है। n की वैल्यू जीरो रख दिया तो जीरो हो गया, n की वैल्यू वन रख दिया तो टू पाई, टू रख दिया तो फोर पाई, थ्री रख दिया तो सिक्स पाई। इसका मतलब इवन मल्टीपल ऑफ पाई अगर होगा तो वहाँ पे कॉस एक्स की वैल्यू क्या आएगी, वन आएगी। तो इस चीज़ को हम ध्यान रखेंगे। तीसरी चीज़, cos of x equals to minus of one, ठीक है जी, cos of x equals to minus one. अब माइनस वन कहाँ कहाँ पे हो रहा है, देखो यहाँ पे हो रहा है, यहाँ पे हो रहा है, ठीक है, और माइनस वन कहाँ पे होगा, इसका मतलब माइनस वन जो हो रहा है cos of x equals to cos of n pi, n pi अभी हम देख लेते हैं, तो x equal to क्या हो गया, x equals to हो गया n pi, n is the element of I, ठीक है भाई, n is the element of I। अच्छा अब आप रख के चेक कर लो भाई, अगर जीरो रख देंगे, अगर इसमें देखना ध्यान से देखना मैं क्यों लिखा हूँ अभी, क्योंकि हम जीरो रख देंगे एन, एन की वैल्यू तो ये जीरो हो जाएगा, जीरो पे उसकी वैल्यू क्या होती है, वन होती है, लेकिन हमें चाहिए क्या, माइनस। तो क्या लिखें, सोच के बताना है, आप सभी से मैं पूछ रहा हूँ। तो खैर क्योंकि क्लास जो है ऑनलाइन भी है तो इसलिए हम इसको मैं बता दे रहा हूँ, यहाँ पे पूछने का कोई मतलब नहीं बनता है। अगर cos of x equals to cos of two n minus one into pi. अब देखो <clears throat> अगर n की वैल्यू जीरो रख दें, माइनस पाई माइनस पाई आ गया माइनस वन। n की वैल्यू वन रख दें, n की वैल्यू वन रख दिया, वन रख दिया तो कितना हो गया, पाई आ गया, पाई पे भी क्या हो गया, माइनस वन आ गया। n की वैल्यू टू रख दिया, चार, चार minus one three, three pi, three pi पे भी इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, देखो थ्री पाई आगे होगा, यहाँ पे आएगा ना, थ्री पाई यहाँ पे आ जाएगा, थ्री पाई पे भी इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, सॉरी थ्री पाई पे इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, यहाँ पे तो आएगा कितना, यहाँ पे आएगा तुम्हारा कौन सा वैल्यू, ये पाई हो गया, यहाँ पे फाइव पाई बाई टू, फिर यहाँ पे आएगा, देखो यहाँ पे, समझ में आया, यहाँ पे आएगा। अगर n की वैल्यू हम दो रख दिए, ठीक है, दो रख दिए तो कितना आ जाएगा, चार, चार माइनस वन थ्री पाई, ठीक है, मतलब pi, three pi, five pi, seven pi, nine pi, odd multiple of pi में अगर ये होगा तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, minus one, means x equals to two n minus one into pi, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे n is the element of I। अब तुम जीरो रख के देख लो, वन रख के देख लो, टू रख के देख लो, थ्री रख के देख लो, सब वैसा ही आएगा, ठीक है। अब आते हैं थोड़ा सा और आगे, और आगे आएंगे तो हमें और क्या करना होगा, और आगे आएंगे तो <clears throat> cos x is even function, right, because cos of minus x equals to cos of x. A function fx is said to be, said to be even function if f of minus x equals to f of x, right, ऐसा आप बोल सकते हैं, ठीक है। F of minus x equals to fx, cos of minus x equals to cos x, ठीक है। अगर fx equal to cos x यहाँ लिखा ना, fx equal to cos x, f minus x cos minus x, cos minus x fourth quadrant में cos पॉजिटिव होता है, cos x हो गया, तो f माइनस x किसके इक्वल आ गया, f x के वापस इक्वल आ गया। तो ये हमारा कौन सा फंक्शन हो गया, इवन फंक्शन हो गया। अब यहाँ पे एक लाइन और, cos x two pi periodic, two pi Two pi periodic. Cos x जो है वो टू पाई पीरियाडिक होता है। थोड़ा मैं इसको अच्छे से लिख दूँ, टू पाई पीरियाडिक होता है। कॉस एक्स का पीरियड कितना हो गया? टू पाई। ये तो ये जो है हमारा <clears throat> दूसरा फंक्शन होगा जिस फंक्शन के बारे में हम लोग इतना तक डिस्कस किए हैं। अब <clears throat> आते हैं थोड़ा और आगे बात करते हैं tan x की, जो हमारा तीसरा फंक्शन होगा। फिर आपको बताएंगे कि किस कौन से क्वाड्रेंट में कौन पॉजिटिव होता है, किस क्वाड्रेंट में कौन निगेटिव होता है। ऑड पाई माइनस थीटा लिखेंगे, ऑड पाई माइनस थीटा लिखेंगे तो क्या होगा, ऑड पाई प्लस थीटा लिखेंगे तो कौन सा क्वाड्रेंट आएगा, इवन पाई माइनस थीटा लिखेंगे तो कौन सा क्वाड्रेंट आएगा, और इवन पाई प्लस थीटा लिखेंगे तो कौन सा क्वाड्रेंट आएगा, ये हम लोग जानेंगे। आइए बात करते हैं इस पे पहले तीसरे फंक्शन की तरफ, फिर उसके बाद हमारी ट्रिग्नोमेट्री की और भी जो चीज़ें हैं ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन से रिलेटेड वो हम आपको बताते हुए चलेंगे। <clears throat> नेक्स्ट जो तीसरा फंक्शन होगा third, f x equals to tan of x बराबर है। tan x को क्या लिखते हैं, sine x divided by cos x, ठीक है। इस फंक्शन का domain, इस फंक्शन का domain क्या होगा, तो डिनोमिनेटर जीरो नहीं होना चाहिए। Cos x not equal to zero, cos x not equal to two n plus one into pi by two, means x not equal to two n plus one into pi by two. X को two n plus one into pi by two नहीं होना चाहिए, अगर ऐसा है तो ये फंक्शन डिफाइंड नहीं होगा। तो इसका domain क्या होगा, domain of this function क्या लिखेंगे, R except two n plus one into pi by two, n is the element of integer, ठीक है भाई। range, इसका range क्या होगा, तो range of the function कितना हो जाएगा, आर, पूरा आर होगा। <clears throat> देखिए इसका ग्राफ को हम ड्रॉ करते हैं, ग्राफ ड्रॉ करते हैं। यहाँ पे कितना है, पाई बाई टू, और फिर यहाँ पे कितना है तो माइनस पाई बाई टू। समझ में आया जी। अब देखो, अब यहाँ पे आएंगे, ठीक है। अब फिर क्या होगा, फिर हमारा ऐसा बनेगा। यहाँ पे कितना हो गया? थ्री, कितना हो गया जी? यहाँ पे कितना लिखेंगे? यहाँ पे यहाँ पे कितना है? ज़ीरो, ठीक है। यहाँ पे पाई बाई टू, फिर यहाँ पे कितना आएगा? कितना आएगा? पाई आएगा, ठीक। यहाँ पे आ गया पाई और यहाँ पे आ गया तुम्हारा थ्री पाई बाई टू, ठीक। आगे जाएंगे, जब आगे बढ़ेंगे तो भी अब पाई आएगा, उसके टू पाई आ जाएगा। उसके बाद इधर बनाना है तो आप इधर भी बना लीजिए, यहाँ भी बना लीजिए, आप ऐसे लाइन बना दीजिए, ठीक है ना। तो ये आपके टेन एक्स का ऐसा ग्राफ होगा। अब टेन एक्स के विषय में थोड़ा जान लेते हैं। टेन एक्स के विषय में, टेन एक्स पहला काम, tan of x equals to zero, ठीक है, टेन एक्स जीरो होगा। जब x क्या होगा? Tan of x equals to tan of n pi. X equals to कितना? एन पाई अगर हम लिख देंगे तो n is the element of I, right. इतना अगर हमने लिखा है तो अब देखेंगे कि tan x zero जितनी भी पाई के मल, एन पाई के मल्टीपल में होगा, है ना, उस पर उसकी वैल्यू क्या आएगी? जीरो। जैसे एन की वैल्यू जीरो, ठीक है, टेन जीरो की वैल्यू जीरो, एन की वैल्यू वन, टेन पाई की वैल्यू जीरो, एन की value two, tan two pi भी वहाँ पे जीरो, ठीक है ना। आप देखेंगे पाई, अब आगे जाएंगे तो टू पाई आएगा, फिर टू पाई पे फिर वहाँ पे जीरो उसकी वैल्यू हो जाएगी। अब दूसरा चीज यहाँ पे आते हैं, tan of x, tan of x equals to one, tan of x equals to one, ठीक है भाई। तो tan x की वैल्यू कब होती है? पाई बाई फोर पे होती है tan की वैल्यू वन होती है ना बेटा। तो tan x equals to tan pi by four बोले सिर्फ एक वैल्यू मिलेगी, ठीक है ना। अब अगर ऐसे लिखेंगे तो इसमें बहुत सारी वैल्यूज हैं, एन पाई मतलब एन जितना लिख सको तुम इंटीजर आप रखो, उस पर उसकी वैल्यू हमेशा जीरो आएगी। अब यहाँ पे tan x equal to one, तो ऐसे कितने कितने x की वैल्यूज हैं जिस पे tan x जो है वन होगा। तो आते हैं पहले इसकी वैल्यू पाई बाई फोर पे वन होती है। tan का जो पीरियड होता है वो कितना होता है? पाई पीरियाडिक होता है। पाई पीरियाडिक क्यों होता है अभी मैं आप आगे आपको एक एक ग्राफ बना करके थोड़ा मैं डिस्कस करूंगा। पहले आपको मैं ये समझा दे रहा हूँ कि कैस कितना होगा ये। तो कितना हो गया? फाइव पाई बाई फोर, इस पे इसकी वैल्यू फिर वन आएगी, ठीक है। फिर इसमें पाई जोड़ देंगे तो फिर आएगा नाइन पाई बाई फोर, उसमें फिर पाई जोड़ दो फिर आएगा थर्टीन पाई बाई फोर, इस सब पे उसकी वैल्यू वन हो जाएगी। इसका मतलब ये हुआ कि हमें करना क्या पड़ा, इधर में tan Four n plus one into pi by four. अब ध्यान से देखते हैं कि क्या ऐसा ऐसा ही हुआ है। तो n की वैल्यू को हमने ज़ीरो कर दिया, n की वैल्यू को हमने ज़ीरो कर दिया, तो ज़ीरो कर दिया तो tan pi by four one आ गया, सही बात है। अच्छा, अब वन कहाँ आएगा? अब वन कहाँ आएगा? अगर n की वैल्यू को वन रख दें तो वन रख देंगे तो five pi by four, five pi by four. अब ध्यान से सुनो, फाइव पाई बाई फोर ये pi plus pi plus theta, tan pi plus theta equals to tan theta. Theta की जगह हम क्या लिखेंगे? पाई बाई फोर। थीटा की जगह हम क्या लिखेंगे? पाई बाई फोर। यहाँ पे हमने लिख दिया, यहाँ पे लिख दिया tan pi by four. Tan pi by four की वैल्यू कितनी होगी? वन होगी। अगर हम लिखते हैं बेटा tan nine pi by four, nine pi by four, तो क्या होगा? इसको हम ऐसे लिख सकते हैं tan two pi plus pi by four, ठीक है ना भाई। Two pi plus first quadrant में आ गया, फर्स्ट क्वाड्रेंट में भी टेन क्या होता है? पॉजिटिव होता है, ठीक है। तो इसका मतलब जो भी हम लिख रहे हैं वो हम लोग सही लिख रहे हैं और इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। तो x इक्वल टू क्या लिख देंगे? Four n plus one into pi by four. ये x की value. N is the element of integer. Same चीज अगर आपको जानना है ना sine x equal to one कहाँ पे हुआ, तो sine x equal to one pi by two पे होता है। साइन एक्स का पीरियड कितना होता है तो टू पाई होता है, उसी में ऐड कर दो। तो आपका जब पाई बाई टू में, पाई बाई टू में आपने टू पाई को ऐड कर दिया तो कितना आया ये बताओ, ये कितना आया? Four pi plus pi, five pi by four, या हम कह दें four plus one into pi by two, सही है ना जी? अरे फोर हो गया, ठीक है, ये फोर हो गया और प्लस वन हो गया डिवाइडेड बाई टू, तो फोर प्लस वन फाइव हो गया। फाइव पाई बाई टू पे ये क्या होगा, फिर पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है ना। जो वैल्यू वो पाई बाई टू पे दिया वही वैल्यू आपको फाइव पाई बाई टू पे भी देगा। अब आते हैं तीसरी बात करते हैं यहाँ पे कि टेन एक्स और क्या करेगा, ठीक है। टेन एक्स की वैल्यू माइनस वन अगर होगी, टेन एक्स की तीन को जानना बेहद जरूरी है, बाकी तीन तो आप समझ ही रहे हैं, उसके अपोजिट हैं, तो बहुत ज़्यादा आपको दिक्कत उसमें नहीं आएगी। Tan x equal to minus one, x की ऐसी कौन कौन सी वैल्यू होगी जिसको टेन एक्स कह दें तो वो माइनस वन की वैल्यू देगा। <clears throat> पहले समझते हैं, अगर हम इसकी वैल्यू पाई बाई फोर होती है, वन पे पाई बाई फोर होती है ना बेटा, पाई बाई फोर पे वन होती है। हमें क्या चाहिए, माइनस पाई बाई फोर।
अच्छा माइनस पाई बाई फोर तो टेन में माइनस पाई बाई फोर भी कितना होता है? टेन में minus pi by four minus one ही होता है, ठीक है ना? तो माइनस पाई बाई फोर में, माइनस पाई बाई फोर में हम पाई को क्या कर दें? ऐड कर दें, ठीक है? तो यहाँ पे हो जाएगा minus pi plus four pi upon four, सही है ना बेटा? पाई को कॉमन निकाल दें तो फोर माइनस वन, तो आएगा कितना? थ्री पाई बाई फोर। इस पे टेन की वैल्यू क्या आएगी? माइनस वन आएगी। इसका मतलब ये हो गया कि tan x equals to minus one. मैं आपको थोड़ा सा यहाँ से हटाना चाहूँगा कि थोड़ा मैं आगे लिख सकूँ उसमें। तो यहाँ पे tan x equals to minus one, tan x equal to minus one, तो हम क्या लिखेंगे? Tan four n minus one into pi by four, ठीक है। X equals to four n minus one into pi by four, n is the element of integer, n is the element of integer, ठीक है भाई। अब देखो <clears throat> हुआ क्या, अब n की वैल्यू तुम जीरो रखो minus pi by four, n की वैल्यू वन रखो थ्री पाई बाई फोर, n की वैल्यू टू रखो सेवन पाई बाई फोर, इन सब पे tan x जो है वो हमेशा हमेशा निगेटिव वैल्यू देगा और वो वैल्यू कौन सी होगी? तो माइनस वन होगी। अब आते हैं tan x का जो पीरियड होता है, जैसा कि मैं अभी आपको बता रहा था, अब आप यहाँ से भी देख लीजिए, tan x के जैसा ग्राफ आपको यहाँ से ऐसा दिख रहा है वैसा ही ग्राफ आपको यहाँ से इधर दिख रहा है। इसका मतलब जो वैल्यू वो यहाँ देगा वही वैल्यू वो वहाँ भी देगा, ठीक है। कभी-कभी दिमाग में आता है कि सर टू पाई पे भी तो जीरो होगा, ठीक है, लेकिन सबसे पहले पाई पे ही जीरो हो जा रहा है। तो इसका पीरियड कितना हुआ, ग्राफ को देख के अब अंदाजा लगा, यहाँ से देखो इंक्रीजिंग ग्राफ, यहाँ से इंक्रीजिंग ग्राफ, इसका मतलब इन दोनों पॉइंट पे उसकी वैल्यू जो होंगी, जो जीरो पे होगा जो पाई पे होगा वो सेम होगा, और इसका पीरियड बोला जाएगा ये पाई पीरियाडिक है। जैसे pi periodic, two pi periodic, pi periodic, इसका और मतलब क्या है मैं अभी थोड़ी देर में डिस्कस करता हूँ। पहले हम ये जानेंगे कि इसका पीरियड जो है वो पाई पीरियड है, वो किस वजह से है कि जो ग्राफ यहाँ पे दिख रहा है वही ग्राफ हमको यहाँ से भी दिख रहा है, इसलिए यहाँ पे लिख देंगे tan x कितना पाई पीरियोडिक।
Tan x pi periodic क्यों? Tan pi plus theta equals to tan theta ऐसा होता है, ठीक है ना। Tan pi plus theta third quadrant, third quadrant में टेन जो है वो पाई पॉजिटिव होता है। अब क्या लिखेंगे? Tan x is an odd function, बराबर है बेटा। टेन एक्स कौन सा फंक्शन है? ऑड फंक्शन है। ऑड फंक्शन मतलब tan of minus x, tan of minus x equals to minus tan x, सही है ना भाई। ये होगा हमारा ऑड फंक्शन। पहले हम इन सारी चीज़ों को एक बार फिर से आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, देखता हूँ कि जो पीरियड है जिनको हम कब से बातें कर रहे हैं कि उसमें वैल्यू जोड़ दें तो जो वैल्यू यहाँ पे मिलती है वही वैल्यू उतने पीरियड पीरियड के बाद आपको फिर से पुनः मिल जाती है। तो ये टेन एक्स का हुआ। पहले हम पूरे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन को जान लेते हैं, उसके बाद हम उस पॉइंट पे आएंगे, आपसे बात करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक ये सब है और इसको जानना भी बहुत ज़रूरी होता है। नेक्स्ट होगा f x equals to cot of x, f x equals to cot of x, f x equals to cot of x. Cot x को हम क्या लिखते हैं बेटा? Cos x divided by sine x, ठीक है। Sine of x not equal to zero, मतलब sine of x not equal to sine n pi means x not equal to n pi. N is the element of integer, n जो है वो इंटीजर है, है ना। अब देखो, अब यहाँ पे domain क्या आएगा इसका, इसको जानते हैं। Domain of f, domain of f ये कितना हो जाएगा? रियल नंबर किसको छोड़ करके? एन पाई को छोड़ करके, सारा रियल नंबर होगा एन पाई को छोड़ करके, ठीक है भाई। अब range कितना होगा इसका? Range, range of the function, range of f ये कितना होगा? आर होगा। इसका जो ग्राफ बनेगा, अब देखो ये जीरो पे जो है डिफाइंड नहीं होता है, तो इसका जो ग्राफ बनेगा वो ऐसा कुछ ग्राफ बनेगा।
ठीक है भाई, ऐसा, ठीक, ऐसा ग्राफ बनेगा, ये टेन एक्स का होगा। और इस चीज़ को हमें ध्यान रखना होगा कि यहाँ पे जो वैल्यू है वो क्या है, वो जी यहाँ पे तो जीरो हो गया, यहाँ पे कितना, पाई बाई टू। जब पाई बाई टू रखेंगे तो ये हो जाएगा वन, ऊपर हो जाएगा जीरो, तो जीरो बाई वन कितना हो गया, जीरो हो गया। अब फिर जब हम आगे बनाएंगे तो हमारा ग्राफ फिर से ऐसा ही बनता जाएगा, यहाँ पे आएंगे, फिर यहाँ पे आएंगे, ठीक है, ऐसे ही हम बनाते आगे तक चले जाएंगे। यहाँ पाई बाई टू हो गया, अब यहाँ आएंगे तो कितना हो जाएगा, पाई हो जाएगा, यहाँ आएंगे तो कितना हो जाएगा, थ्री पाई बाई टू हो जाएगा, ठीक है भाई। यहाँ आएंगे तो कितना हो जाएगा, टू पाई हो जाएगा। ऐसे ही ग्राफ आगे बढ़ेगा। अब जब, जब यहाँ पे माइनस पाई बाई टू होगा, ध्यान से सुनना, जब यहाँ पे माइनस पाई बाई टू होगा तो इसका ग्राफ जो है इधर से जाएगा, इधर से, ठीक है जी, सही है। अब यहाँ पे क्या होगा, माइनस पाई बाई टू होगा, यहाँ पे क्या होगा, माइनस पाई होगा, होगा ना जी। तो ये हमारा कॉट एक्स का ग्राफ हुआ। और इसके बारे में जो जो चीज़ें आपने, अ, लिखी हैं, टैन की विशेषताएं लगभग लगभग कमोबेश वही सारी विशेषताएं इसकी भी है। ये भी पाई पीरियाडिक होता है, अब ज़्यादा लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप, आप लोग इसको समझेंगे। टैन और कॉट का, सेक और कॉस का, साइन और कोसेक का, लगभग लगभग सारी चीज़ें एक ही तरीके की हैं। जैसे पाई बाई टू पे कोसेक एक्स भी वन हो जाएगा, ठीक है ना, तो वो सब ज़्यादा बताने की जरूरत नहीं है। डोमेन रेंज और ग्राफ जानते हुए हम आगे बढ़ते हैं। अब देखो <clears throat> नेक्स्ट होगा जिसको हम बोलेंगे क्या, F x equals to sec of x, ठीक है भाई। सेक ऑफ एक्स मतलब one by cos of x, ठीक है बाबू। वन बाई कॉस एक्स, इसका मतलब क्या हो गया, डिनोमिनेटर को जीरो नहीं होना है, तो हम लिखेंगे cos of x not equal to zero, cos of x not equal to cos two n plus one into pi by two, ठीक है भाई। मतलब x not equal to two n plus one into pi by two, n is the element of integer. तो domain क्या हो जाएगा, Domain of f, domain of f, domain of f क्या हो जाएगा? फंक्शन का domain क्या हो जाएगा? क्या लिखेंगे जी? R except two n plus one into pi by two, right. Means आपका जो domain आया वो आपका ये रहा, R except two n plus one into pi by two, ठीक है। range क्या होगा? range, range बताना है भाई, range ऑफ एफ, ठीक। और range बताने के पहले ग्राफ को ड्रॉ कर लेते हैं, हम देख करके range बता देंगे, तो इस ध्यान रखो। यहाँ पे ऐसा है, जीरो पे इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी? वन हो जाएगी। जीरो पे इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी? वन। पाई बाई टू पे तो डिफाइंड ही नहीं है, माइनस पाई बाई टू पे भी डिफाइंड नहीं है। यहाँ पे हो गया माइनस पाई बाई टू, यहाँ पे हो गया आपका पाई बाई टू, ठीक है। अब अगला ग्राफ क्या होगा? पाई पे, पाई पे इसका ग्राफ जो है वो नीचे की तरफ बनेगा। यहाँ पे कितना होगा तो यहाँ पे कितना होगा? पाई, ठीक है भाई। यहाँ पे कितना होगा तो थ्री पाई बाई टू। अब इधर आते हैं, माइनस पाई पे भी इसका ग्राफ नीचे को ही बनेगा, माइनस पाई पे वो ग्राफ आपका होगा यहाँ से कुछ ऐसा, माइनस यहाँ पे कितना माइनस पाई और यहाँ पे कितना minus three pi by two. Clear है? होप सो कि आपको ये सारे ग्राफ, domain, range ये सारा क्लियर होगा। अच्छा, अब देखो इसका range है कहाँ से, यहाँ से माइनस इनफाइनाइट से देखो माइनस वन यहाँ तक है, फिर वन से लेकर इनफाइनाइट तक है। हम range में क्या देखेंगे, यहाँ पे देखेंगे, यहाँ से यहाँ तो वाई यहाँ से यहाँ तक है ही नहीं है, यहाँ से यहाँ तक भी नहीं है, है ना। इसका मतलब हम क्या लिखें, माइनस इनफाइनाइट से माइनस वन यूनियन वन से इनफाइनाइट, ऐसा हम इसके range को लिखेंगे। तो आइए range ऑफ द function लिख दिया minus infinite to minus one union one to infinite. ये आपके सेक एक्स का range निकल के सामने आपको आ गया, ये पूरा आपका ग्राफ हो गया। अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट जो होगा जिसको हम बोलेंगे cosec of x, f x equals to Cosec of x cosec of x को क्या लिख सकते हैं? One upon sine of x और यहाँ ये भी लिख सकते हैं sine of x not equal to zero sine of x not equal to sine n pi ठीक है भाई? उसी पे वो ज़ीरो होता है। तो हम क्या लिख दें? X is not equal to n pi और यहाँ पे लिख देते हैं n is the element of integer तो domain of the function domain of the function क्या होगा बेटा? आर एक्सेप्ट एन पाई ठीक है? R except n pi n is the element of integer ऐसा हमने लिख दिया। Range range इसका भी यहाँ पे लिख देते हैं पहले। Range range of the function आते हैं ग्राफ बना लेते हैं पहले। ग्राफ को यहाँ ड्रॉ करते हैं। ग्राफ को थोड़ा हम यहाँ ड्रॉ करते हैं। अच्छा अब बताइए, ज़ीरो पे ये डिफाइंड नहीं होगा तो इसका ग्राफ ऐसे बन जाएगा। यहाँ पे यहाँ पे कितना है? Pi by pi by two पे यहाँ पे क्या आएगा? वन आ जाएगा। ठीक है? <clears throat> फिर क्या? यहाँ पे हो गया पाई पाई हो गया। फिर क्या बनेगा? Three pi by two, three pi by two, three pi by two, three pi by two. ठीक है भाई, थ्री पाई बाई टू। यहाँ पे इसकी वैल्यू कितनी आएगी तो? माइनस वन आएगी। अब आते हैं थ्री पाई बाई टू के बाद जो ये बनेगा, यहाँ पे थोड़ा सा मैं ठीक करता हूँ, जो यहाँ पे लिखता हूँ माइनस वन, यहाँ पे लिखता हूँ माइनस वन, और यहाँ पे एक ग्राफ इसका ऐसा जो ड्रा होगा, थोड़ा बड़ा हो गया, थोड़ा मैं इसको छोटा भी कर देता हूँ और ऐसे बना देते हैं, यहाँ से ऐसा, ठीक है। यहाँ पे कितना होगा तो माइनस पाई बाई टू, और यहाँ पे होगा तो माइनस पाई, राइट। ये कोसेक एक्स का आपका ग्राफ है। माइनस पाई बाई टू पे देखो, माइनस पाई बाई टू पे इसकी वैल्यू कितनी है, माइनस वन है। माइनस वन ये वैल्यू आपकी माइनस पाई बाई टू पे है। तो इसका range लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, range of f minus infinite to कितना जी, minus infinite to minus one, union one to infinite. ये रेंज हो गया आपके f x equals to cosec of x का। तो आज के लिए ये ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, अब नेक्स्ट क्लास में हम मिलेंगे। तो ट्रिग्नोमेट्री को कैसे कैसे कहाँ कहाँ पे यूज़ करते हैं, किस किस तरीके से हम सॉल्व करते हैं, थोड़ा सा उसके बारे में बताएंगे। क्यों? क्योंकि जब आप डिफ्रेंसिएशन पढ़ते हैं, इंटीग्रेशन पढ़ते हैं, तो बहुत सारे फार्मूलाज होते हैं जो आपको वहाँ रिमेंबर नहीं होते हैं। तो इसी समय में आपको एक दो लेक्चर के अंदर पूरा का पूरा ये आपको कंटेंट हम देंगे और आप ऐसे ही पढ़ाई करते रहिए, मन से, लगन से, दिल से, हार्ट से अपनी पढ़ाई को करिए, रिजल्टेंट बहुत अच्छा होगा। धन्यवाद, थैंक यू सो मच।